नमस्कार दोस्तों मैं मनोजरा ठोड यह में मार टेक्शनोलोजी चानल में आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों आज इस वीडियो में विंडोस टेन 20H2 वर्जन कैसे आप इंस्टॉल कर सकते हैं इसकी पूरी जनकरी और स्टेप बाइ स्टेप जनकरी मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं सबसे पहले दोस्तों आपको जो बूट स्टोरेज है उसे बायोस में सिलेक करके उसके थ्रूप बूट कर लेना है यहां पर आप लैंगविज सिलेक करके नेक्स बटन पर क्लिक कर दीजिए इंस्टाल नौव पर क्लिक करें और आइडोंट हाव प्रोड़क की पर क्लिक करके जो एप्रोप्रियेट ओएस वर्जिन है आपके मशिन के लिए उसे सिलेक करके नेक्स्ट कर दीजिए आइकसेप्ट नेक्स्ट ओक यहां पर कस्टम इंस्टाल विंडोस ओनली एडवांस इस पर क्लिक करें स्पेस कम होने की वज़े से दोस्तों मैं यहां पर एक ही पार्टिशन बना रहा हूं बट मैं आपको रिकमेंडेड करूंगा कि आप कम से कम दो पार्टिशन बनाईए आपको कि उड़시न सिर्फों के अब में अर्फडली अर्फटर कि अब झाल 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 प्रिजन में दोस्तों इंडिया सेलेक्ट किजिए और यस बटन पे क्लिक कर लें फिर से आपको कीबोर्ड लेयाउट में इंडिया करना है यस पे क्लिक करना है और स्किप बटन क्लिक करना है दोस्तों यहां पर सेट आप पर प्रस्नल यूस पे क्लिक करके नेक्स पे क्लिक करें और अफ्लाइन अकाउंट को सेलेक्ट किजिए यहां पर लिमिटेड एक्स्प्रियंस पे क्लिक किजिए आप जो भी यूजर नेम चाहते है उसकी साब से यूजर नेम डालने के बाद पासवर्ड भी सेट कर दीजिए और नेक्स पे क्लिक कर लेजिए यह जो सारे ओप्शन्स है प्राइवेसी सेटिंग्स के जो माइक्रोसॉप्ट रिकमेंडेट करता है इन सारे ओप्शन्स को आप बंद कर दीजिए और एक्सेप बटन पे क्लिक कर लेजिए और नाव पे क्लिक करें इस तरीके से दोस्तों आपने वो सारे सेटिंग्स कर लिये हैं जो विंडोस्टेन इंस्टॉलेशन के बीच में जरूरी होते हैं और आपको करने होते हैं अभी इस समय विंडोस्टेन प्रोफाइल क्रेट कर रहा है जिसे तकरीबन पास से 6 मिनिट का समय लगेगा यह आपकी सिस्टम के कॉन्फिग्रेशन पर डिपेंड रहेगा थोड़ा इदर उदर जरूर हो सकता है इसके बाद विंडोस्टेन का आप आनंद लिजिए यह बहुत ही आचा ओपरेटिंग स सिस्टम है और सबसे पसंदिद्धा आपरेटिंग सिस्टम में से एक है आशा करता हूं दोस्तों आज का यह विंडोस्टेन 20S2 स्टेप बाइस्टेप इंस्टॉलेशन गाइड आपको पसंद आया होगा वीडियो को लाइक करना ना बूले आज के लिए बस इतना ही मिलते है अगले किसी खास और इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद